आउसकार में नियाज खान और आप देख रहे हैं स्पोर्ट सार किरकेट के मैदान में बल्ले बाजूं और गिंद बाजूं का अपना अपना स्टाइल होता है कोई बल्ले बाज शतक या अर्दशतक लगाने के बाद अपने स्टाइल में खुशी मनाता है और दर्शकों का अविवादन करता है तो वहीं गेंद बाजूं का भी विकेट उखारने के बाद मैदान पर अपना अलग ही स्वैग होता है इसी कड़ी में पाकिस्तानी गेंदबाज हैरिस रौफ ने भी विकेट लेने के बाद एक यूनीक स्टाइल में जश्न मनाने का तरीका निकाला है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पुरी दुनिया इस वक्त करोना के चपेट में है बस इसी करोना को पाकिस्तान के गेंदबाज हैरिस रौफ ने अपने जश्न का नया अंदाज बना लिया है बल्ले बाजों के वक्त अब वो पहले की तरह ही उखाड रहे हैं पर उनका जश्न पहले वाला नहीं रहा उनके जश्न में अब कोरोना से बचने का संदेश दिखता है विकेट लेकर पाकिस्तानी गिंदबाज के जश्ण मनाने का अंदाज दुनिया को हाथ सेनिटाइज करने और धोने के साथ साथ मास्क पहनने का संदेश देता है पाक गिंदबाज हैरिस रौफ के जश्ण का ये कुरोना स्टाइल आस्ट्रेलिया में खेले जा रहे बिग बैश लीग में देखने को मिला पर्थ स्कॉर्चस के खिलाफ मुकाबले में मेलबॉर्ण स्टार्स के गिंदबाज हैरिस रौफ ने जब बल्लेबाज का विकेट लिया तो उन्होंने पहली बार अपने जश्ण के नए तरीके की नुमाईश की आउट होने वाले बल्लेबाज थे पर्थ स्कॉर्चस के ओपनर कुर्टिस पेटरसन जिने हैरिस रौफ ने विकेट कीपर के हाथों कैच करवाया ये पर्थ स्कॉर्चस को मैच में लगा पहला जटका था तो पाकिस्तानी गेंदबाज हैरिस रौफ के जश्ण मनाने के साथ साथ कुरोना से बचने का संदेश देने वाले से स्टाइल पर आप क्या कहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा